समुद्रपुर तालुका के शिवनी शिवारा में पाँच एकड़ गन्ने में आग लगने से गन्ना पाइप और केबल जलने से किसानों को लगभग 15 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार हल्दगांव शिवनी शिवारा के किसान किशोर दीघे का खेत है और उन्होंने अपने खेती में पाँच एकड़ में गन्ना लगाया था। शुक्रवार को दोपहर के वक्त खेत के पास वाले नाले में आग लगी थी और देखते ही देखते किसान किशोर दीघे इनके गन्ने के खेत को चपेट में ले लिया और आग ने रौद्र रूप धारण कर लिया। इस वक्त आजू बाजू वाले किसानों को आग की लपटें दिखते ही किसान किशोर दीघे को दूरध्वनि से जानकारी दी। सरपंच जगदीश वरटकर और विजय क्षीरसागर ने ग्रामीणों की मदद से पास के एक कुएं से पानी लाकर आग बुझाने की कोशिश की। हालांकि इस समय में आग पर काबू नहीं पाया जा सका। हिंगनघाट और सिंधी रेलवे नगर निगम की फायर ब्रिगेड को बुलाया गया। दोनों फायर ब्रिगेड अथक परिश्रम के बाद आसपास साढ़े तीन घंटों की मशक्कत के बाद आग पर नियंत्रण में लाया। तब तक खेत का नब्बे फीसदी से ज्यादा गन्ना जलकर राख हो चुका था। पाइप, केबल और कृषि सामग्री आग में जलने से किसान किशोर दीघे को करीब 15 लाख रुपए का नुकसान हो चुका है। तलाटी ने घटना का पंचनामा किया है। हिंगनघाट से INBCN NEWS के लिए कैमरामैन योगेश लखोटे के साथ रवि यनौरकर की रिपोर्ट।